तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे Black Adam movie trailer के बारे में। बहुत टाइम से इसके बारे में चर्चा सुनता आ रहा था, तब से इसकी मूवी का वेट था कि भैया ये मूवी कब आएगी कब आएगी। एटलीस्ट इसका ट्रेलर आ रहा है और कुछ टाइम बाद इसकी मूवी भी हमें सिनेमा घर में देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर ट्रेलर के अंदर हमें जो देखने को मिला है उसकी बातें कर लेते हैं। खैर वो तो आप लोगों ने देख भी ली होगी। मुझे लगा यार दो तीन मिनट का ज्ञान मैं पेल देता हूँ, दो तीन मिनट आप अपनी लाइफ के मुझे दे दीजिए तो क्या ही जाएगा दो तीन मिनट के लिए। खैर यहाँ पर फोकस करते हैं इस ट्रेलर के अंदर जो कहानी दिखाई गई है। जो यहाँ पर एडम है जिसको प्ले किया the rock ने, मतलब बॉडी छोड़ी काफी भयंकर है यार। तो यहाँ पर जो एडम है उसकी जो लाइफ हमें दिखाई जाती है कि भैया उसकी स्टार्टिंग में जो एक गुलाम होता है उसकी डेथ होती है, फिर वो देवता के रूप में जन्म लेता है, यहाँ पर उसके बच्चे की डेथ हो जाती है, फिर वो हीरो बन के सामने आता है, विलन बन के सामने आता है। ये वाला कंफ्यूजन है। मतलब अब इसकी जो लाइफ है, जो ये एक मॉडर्न दुनिया के अंदर जैसे हमें दिखाया जाता है, एक आधुनिक दुनिया में दिखाया जाता है, जो थोड़ा बहुत पास्ट में इसकी थोड़ी बहुत हमें झलक देखने को मिलती है ट्रेलर में। गुलाम था, गुलाम के बाद देवता बना, देवता बनने के बाद अब यहाँ पर जब इसके ऊपर गोलियां चलाई जा रही हैं तो एक मॉडर्न जो आधुनिक आज की दुनिया में ये आ गया है। तो ये वाली जो चीज देखकर काफी ज्यादा इंटरेस्ट आया। और बढ़िया जो चीज मुझे इस ट्रेलर में देखकर या फिर कहीं सुनकर जो मुझे लगी वो ये कि इसका जो म्यूजिक है, जो बैकग्राउंड है, ला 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 ऐसा कुछ करके, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा। मतलब कानों को सुनकर, कानों में जो वो ला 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 गया ना, तो वो काफी अच्छा लगता है। अब यहां पर इसके बाद जो ये एडम जो इंसान है, वैसे इनसे तो इंसान कहना सही रहेगा क्योंकि ये पहले गुलाम था, बाद में ये देवता बना, या फिर ये इंसान था, जो भी था। खैर अब ये जो एडम है, अब इसकी जो पर्सनैलिटी हमारे सामने आती है कि भैया ये हीरो है या विलन है, इसको कहा भी जाता है देखो यार तुम्हारे ऊपर है, अगर तुम हीरो बनोगे तो सब सही रहेगा इंसानियत के लिए, अगर तुम विलन बन जाओगे तो तुम सब खराब कर दोगे। तो इसकी जो जर्नी हमें देखने को मिलने वाली है इस मूवी के अंदर कि भैया ये क्या चुनता है। कह रहा है आपको भी पता है कि क्या चुनेगा, लेकिन जो जर्नी है वो देखकर काफी ज्यादा इंटरेस्ट आएगा, ऐसा मुझे प्रतीत हो रहा है इसके ट्रेलर को देखकर। वीएफएक्स इसके मुझे काफी बढ़िया लगे और इसका बैकग्राउंड म्यूजिक भी काफी ज्यादा अच्छा मुझे लगा है। तो कुल जमा बात यह है कि भैया ट्रेलर देखकर मजा आया, मतलब असली का जो मजा है, मतलब जो मजा वो देना चाहता है वो, वो मतलब अच्छा लगा है मुझे। अगर आप लोगों ने इसको देखा है तो अपने मतलब ये जो कमेंट सेक्शन है उसमें कुछ लिख देना प्यार से कि आपको इस मूवी से क्या-क्या उम्मीदें हैं। मुझे Black Adam का जैसे वो पर्सनैलिटी देखकर तो लगता है भैया ये हीरो है, लेकिन जैसे इसके अंदर काम दिखाए जाते हैं तो फिर लगता है भैया ये विलन है, ये तो मतलब सब कुछ उजाड़ के रख देगा। तो ये जो चीज मुझे देखने के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। जो इसकी ड्रेसिंग है वो बहुत बढ़िया मुझे लगी है, पावर पावरफुल एक जो यहाँ पर अलग अलग इसकी जो पावर हमें देखने को मिलेंगी, मतलब एक सुपर हीरो सुपरमैन वाली फीलिंग आई थी जब ये प्लेन के साथ जब ये मतलब कि एडम उड़ रहा था तो एक सुपरमैन वाली फीलिंग आई थी। मुझे लगा कि यार काफी बढ़िया जाएगा ये जो चीज आप दिखा रहे हो। हिंदी के अंदर भी इसका ट्रेलर रिलीज किया गया है, हिंदी डबिंग काफी मुझे अच्छी लगी और यहाँ पर उम्मीद करता हूँ कि जो ये मूवी रिलीज हो तब इसके साथ जो ये सॉन्ग ला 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 ये भी है, यो भी मतलब कि हमें सुनाया जाए, केवल ट्रेलर के लिए ना बनाया गया हो, मूवी के अंदर भी हमें सुनने को मिले। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं। एक बार फिर से अगर आप लोगों ने ये ट्रेलर देखा है तो कमेंट सेक्शन में कुछ लिख देना, वैसे वो खाली पड़ा रहता है। और जिन्होंने नहीं देखा है तो मैं हमेशा की तरह कहता आया हूं कि ट्रेलर तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कम से कम उसे तो देख ही लो, मूवी का तो बाद की बात है, देखो ना देखो। तो बस आज के लिए इतना था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।